रामपुर जिला कलेक्ट्रेट के सामने पुलिस वालों की भीड़ लगी हुई थी। कुछ लोग जब वहां पहुंचे तो वहां देखा लगभग पैंसठ साल के उम्र का एक बुजुर्ग, उसे यूपी पुलिस वाले घेरे हुए थे और कलेक्टर दफ्तर से घसीट कर जिला अदालत ले जा रहे थे। जब उस व्यक्ति की पहचान रामपुर वालों को हुई तो वो देखकर चौंक गए। कभी उसके खौफ से पूरा रामपुर थर्राता था। जिस जमीन को वो छू देता था वो आजम खान के होने की गारंटी होती थी। था तो वो पुलिस वाला, लेकिन लोग उसे दबी जुबान से रामपुर में वर्दी वाला गुंडा कहते थे। रामपुर उसके नाम से कांपता था। आज उसे ही पुलिस वाले घसीट कर अदालत ले जा रहे थे, उस जगह से जहां कभी DM के भी उस व्यक्ति से खौफ खाता था। नमस्कार, मैं हूं Manish Thakur और आप सुन रहे हैं कहानी सच्ची घटनाओं पर आधारित। ये वाकया 16 अक्टूबर 2016 की है। Uttar Pradesh में अखिलेश यादव की सरकार थी और कहते हैं कि रामपुर के DM के दफ्तर में कुछ लोगों की भीड़ लगी हुई थी। वो अपनी शिकायत लेकर आए थे DM के सामने में। जब DM के पास पहुंचे तो DM को फफक कर रोते हुए देखा। लाचार DM के बारे में कहा जाता है कि वो एक सामान्य सीओ डीएसपी के खौफ से परेशान था। उस डीएसपी का नाम आले हसन था। ये वही आले हसन जिसे घसीट कर यूपी पुलिस उसी DM दफ्तर से जिला अदालत ले जा रही थी। दरअसल आले हसन पर आरोप शत्रु संपत्ति कब्जा करने का है और इस मामले में उसकी संपत्ति कुर्क कर ली गई है। आले हसन जीवन भर रामपुर में ही पोस्टेड रहा। जब तक आजम खान ने चाहा आले हसन उसके साथ रहा। रिटायर होने के बाद आले हसन को आजम खान ने अपने जौहर यूनिवर्सिटी का सुरक्षा अधिकारी नियुक्त कर दिया। तो आजम खान के साथ साथ उस आले हसन की भी बल्ले बल्ले थी।
Uttar Pradesh में आले हसन के नाम पर कई सारे लोग अपना काम निकलवा लेते थे। हमने delhi में कई मुस्लिम पत्रकारों के मुंह से आले हसन की खौफ की कहानी खूब सुनी और यह भी कि आले हसन का फ़ोन हमारे पास आया था। आले हसन मतलब Uttar Pradesh में हर काम कराने की गारंटी। आले हसन के खौफ से Uttar Pradesh के में कमिश्नर तक कांपते थे। लखनऊ तक उसकी तूती बोलती थी और वो डायरेक्ट DGP को फ़ोन करता था और फरमान सुनाता था। आले हसन के कई सारे किस्से कहानियां हैं। आले हसन करोड़ों के साम्राज्य का मालिक बन गया, लेकिन रामपुर में उसके खिलाफ शिकायत करने वाला कोई भी नहीं था। अक्सर आजम खान इस बात को लेकर के रोते हैं कि उनके ऊपर बकरी चोरी, भैंस चोरी, गाय चोरी, पुस्तक चोरी के आरोप हैं। अब तो वह यह भी दलील देते हैं कि पुस्तक तो विद्वान व्यक्ति ही चोरी करते हैं। आजम खान पे सौ से ज़्यादा मुकदमे हैं और उन मुकदमों में आजम खान, उनकी पत्नी और उनका बेटा भी जेल होकर आया। तीनों अभी जमानत पर चल रहे हैं। जिस आजम खान का कभी रामपुर में खौफ होता था, उस आजम खान के परिवार से अभी कोई जनप्रतिनिधि किसी भी सदन में नहीं है। आजम खान कभी सांसद हुआ करते थे, पत्नी विधान परिषद की सदस्य और बेटा विधानसभा का सदस्य। रामपुर मतलब आजम खान, रामपुर मतलब आजम खान का आले हसन हुआ करता था। आले हसन ही वह शख्स है जिसके कारण आजम खान पर सौ से ज़्यादा मुकदमे हैं। दरअसल बकरी चोरी, भैंस चोरी, गाय चोरी, किताब चोरी के जितने भी मामले हैं वो आले हसन के ही दिए हुए हैं। रामपुर वालों ने ये शिकायत आलम आले हसन के खिलाफ सबसे पहले की, जो आजम खान के आदेश के मुताबिक करता था। जी, जिस रामपुर के DM के रोने की कहानी आजम खान के दौर में बताने की किसी की हिम्मत नहीं होती थी, बदले दौर में जब Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनी तो ये शिकायत एक साथ 25 लोगों ने DM के पास की थी और फिर मुकदमा दर्ज हुआ। अब DM के रोने का दौर नहीं था। ये वाकया 2016 की शिकायत का है, मुकदमा 2020 में दर्ज हुआ। इस मामले में शिकायत ये की गई, लगभग 25 लोगों ने कहा, ये शिकायत शुरुआत में की कि यतीम खाना जो रामपुर के नवाब ने बनवाया था, यतीम खाना खाने में सैकड़ों लोग रहते थे और उनने गाय, बकरी इस तरह के जानवरों को पाल करके उनको जीविकोपार्जन चलता था।
आले हसन वहां आया और उसने सीधे जितने भी भैंस, बकरी, तमाम जानवर थे उसकी रस्सी कटवा दी और उसे छुट्टा छोड़ दिया। वो सब कहते हैं आजम खान का हो गया और इसीलिए आजम खान पर बकरी चोरी, भैंस चोरी और अन्य जानवरों की चोरी का मुकदमा दर्ज है। आजम खान ने यतीम खाने में रहने वाले यतीमों से ये कहा कि आज से ये ज़मीन आजम खान की हो गई, यहाँ पर स्कूल खोले जाएंगे। आजम के नाम पर आले हसन मनमर्जी से इसी तरह के काम किया करता था। पूरे रामपुर की सरकारी ज़मीन, नवाब की ज़मीन या फिर यूं कहें शत्रु संपत्ति, क्योंकि रामपुर में बहुसंख्य मुसलमान थे और बड़ी संख्या में रामपुर से लोग पाकिस्तान चले गए। एक भाई पाकिस्तान गया, एक भाई यहीं रह गया। ऐसे में कुछ भाई जो जो लोग पाकिस्तान चले गए उसकी संपत्ति को शत्रु संपत्ति घोषित किया गया और आले हसन के सहारे, इस वर्दी वाले गुंडे के सहारे आजम खान रामपुर की ज़्यादातर ज़मीनों पर कब्जा करता चला गया। इसीलिए यूपी सरकार ने जो भूमाफिया घोषित किया आजम खान को, उसमें बड़ी भूमिका आले हसन की है। आले हसन सही मायने में उस उपन्यास का मुख्य किरदार है जिसे वर्दी वाला गुंडा कहते हैं। आले हसन का रौब, उसका खौफ इस कदर था कि आले हसन के शब्दों के मतलब आजम खान हुआ करते थे। आज ये आजम खान विक्टिम कार्ड खेलते हैं। टेलीविज़न चैनलों से दिल्ली से गए हुए टीवी पत्रकार जाने अनजाने में आजम खान को विक्टिम कार्ड खेलने का अवसर दिया करते थे। लेकिन ये आजम खान वही आजम खान है जिसने अपनी जीप में खड़े होकर के ये कहा था कि हमने यहाँ के कलेक्टर को से ये कह दिया है, हमने यहाँ के कलेक्टर को कह दिया है कि तुम तनखैया हो, और रामपुर के लोगों से कहा कि इन तनखैयों से मत डरना।
ये कलेक्टर पलेक्टर से मत डरियो, ये तनखैया है, हैं? तनखैयों से नहीं डरते हैं। और देखें कई मायावती जी के फोटो, कैसे बड़े बड़े अफसर रुमाल निकाल के जूते साफ कर रहे हैं, हैं? हाँ, उन्हीं से है गठबंधन। हाँ, उनसे उन्हीं के जूते साफ कराऊंगा इंशाअल्लाह ने चाहा। अच्छा भाई, बहुत शुक्रिया।
दरअसल आजम खान हमेशा DM को, कलेक्टर को, एसपी को इसी तरह से जलील करते थे और अपने आले हसन को प्रोवोक करके DM और कमिश्नर को धमकाते थे। आले हसन का रुतबा ऐसा था कि कमिश्नर उन्हें कोई आदेश नहीं देते थे। जब तक आजम खान का खौफ रहा तब तक रामपुर से बाहर कभी भी आले हसन का ट्रांसफर नहीं हुआ। एक सामान्य सिपाही से डीएसपी के पद तक पहुंचा आले हसन ने करोड़ों का साम्राज्य स्थापित किया। और जब आजम खान का दौर खत्म हुआ तो वो रामपुर छोड़ करके delhi के उसी शाहीन बाग के इलाके में रहने लगा जहां से शाहीन साजिश का खेल देश भर में हुआ। अदालत लगातार इस आले हसन के खिलाफ वारंट जारी करती रही, लेकिन आले हसन गायब रहा। एक बार 2020 में उसकी गिरफ्तारी हुई, लेकिन जमानत पर वो छूटा। उसके बाद कहां गायब हुआ किसी को पता नहीं। पिछले दिनों उसकी तमाम संपत्ति कुर्क कर ली गई, उसके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया तो एकाएक उसकी delhi के बाटला हाउस इलाके में होने की जानकारी मिली। यूपी पुलिस delhi पुलिस के सहयोग से बाटला हाउस से उस आले हसन को गिरफ्तार कर घसीट कर रामपुर के उसी कलेक्ट्रेट के सामने, उसी DM दफ्तर के सामने लेकर आई, जिस DM दफ्तर में DM को रोते हुए पाया गया था। दरअसल यूपी पुलिस ने यह सब कुछ रामपुर के जनता को यह बताने के लिए किया था कि जिस आले हसन का ऐसा खौफ था उसे किस तरह कुत्ते की गति की जा रही है। ये बदले दौर की कहानी है जिस आले हसन से रामपुर में लोग खौफ खाते थे, कांपते थे, उस आले हसन को रामपुर के सामान्य सिपाहियों ने घसीट कर उसी DM दफ्तर से घसीटते हुए जिला अदालत ले गई। आले हसन अब जेल में है, उसके हर पाप का हिसाब किया जा रहा है। दरअसल सही मायने में ये कहा जाए तो ये आजम खान जैसे सफ़ेद पोश और एक वर्दी वाले की ऐसी कहानी है जो दिखाता है कि यदि कानून बनाने वाला और कानून का रक्षक गठजोड़ कर ले, अपराध साथ मिलकर करे, तो लोगों का जीना दूभर हो जाता है। जिस आजम खान को रामपुर की जनता बार बार जिताती रही, उसी आजम खान की जनता ने सौ से ज़्यादा केस उस आजम खान पर किए, मतलब उसी बिरादरी के लोगों ने। सफ़ेद पोश और वर्दी वाले मिल करके जब अपराध करते हैं तो कोहराम मचता है। रामपुर दरअसल उसी की कहानी है। आले हसन जैसे लोग उस खौफ की याद दिलाते हैं। आज रामपुर और Uttar Pradesh सुकून में है, आजम खान जैसा अपराधी सजा याफ्ता है और आले हसन जेल में है। ये कहानी आपको कैसी लगी? इस तरह की सच्ची घटनाओं पर कहानी यदि आपको पसंद है तो हम नए सिरे से कई सारी ऐसी सच्ची घटना जिसने समाज को झकझोरा है, प्रभावित किया है, आपको सुनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।